नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel Vidhi Teria में। दोस्तों मैं हूं Advocate Manjeet त्रिपाठी। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे unsecured loan में, और unsecured loan में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न आप लोगों की तरफ से पूछा जाता है। unsecured loan में अनसिक्योर्ड बिजनेस loan आ सकता है, किसान क्रेडिट कार्ड आ सकता है जिसमें कि कोई सिक्योरिटी नहीं दी गई है, क्रेडिट कार्ड आ सकता है, क्रेडिट कार्ड की फैसिलिटीज अगर आपने ली हुई है, या कोई पर्सनल loan. तो अनसिक्योर loan में किसी प्रकार की अगर आपने सिक्योरिटी नहीं दी है और आपने डिफॉल्ट कर दिया है और आपके पास पैसा नहीं है और आप चाहते हैं कि आप दिवालिया घोषित हो जाएं और बैंक आपसे रिकवरी नहीं करें, तो बहुत सारे लोगों का बहुत दिनों से क्वेश्चंस आ रहा था। हमारे व्हाट्सएप पे भी आप लोग इससे रिलेटेड बहुत क्वेश्चन पूछ रहे थे कि सर अगर हमारे पास तो बिल्कुल पैसा नहीं है, हमारे पास कोई संपत्ति नहीं है, अगर हम अपना कोई भी दिवालिया घोषित खुद को कर लें या कोई दिवालिया सर्टिफिकेट बनवा ले, कोर्ट से स्टाम्प पेपर पे लिखवा ले, तो क्या बैंक हमारा loan maaf कर सकता है कि नहीं। तो आज बोर्ड के माध्यम से आपको बताएंगे दो महत्वपूर्ण प्रश्न जो आप लोग के द्वारा हमेशा पूछा जाता है। दिवालिया घोषित होने पर क्या बैंक loan maaf कर देता है या दिवालिया बैंक खुद ही घोषित कर देता है? दिवालिया घोषित होने के क्या फ़ायदे होते हैं, क्या कोई दिवालिया घोषित हो सकता है? तो आज हम लोग इसी मैटर पे बात करेंगे क्योंकि ये बहुत ही बड़ा मुद्दा है, बहुत बार इसको पूछा जाता है क्योंकि loan तो आप ले लेते हैं लेकिन जब आप उस loan को चुका नहीं पाते हैं, आपके पास पैसा नहीं है, तो कहीं ना कहीं आप सोचते हैं कि हमारा loan maaf हो जाए। तो आइए बोर्ड के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करते हैं कि दिवालिया घोषित हो सकते हैं, दिवालिया सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं, और अगर दिवालिया सर्टिफिकेट बनता है तो क्या आपका loan maaf होगा या नहीं होगा। तो यहाँ पर हमने आपके लिए दो प्रश्न लिखे हुए हैं। पहला है, क्या दिवालिया घोषित होने पर loan maaf हो सकता है? देखिए, दिवालिया घोषित कौन होता है इसको समझना ज़रूरी है। देखिए, अगर आप कोई कंपनी चला रहे हैं या फिर कोई पार्टनरशिप फर्म चला रहे हैं और वहाँ पे जो फर्म है या कंपनी है वह डूब जाती है, वह अपने कैपिटल से नीचे चले जाती है, अपने पूंजी से नीचे चली जाती है, जिसमें कि उसका बिजनेस ठप हो जाता है, उसका सारा कुछ लेन देन बंद हो जाता है, तो ऐसी कंपनी को दिवालिया घोषित कर दिया जाता है। लेकिन दिवालिया घोषित होने पे loan maaf होगा कि नहीं होगा, ये दोनों अलग-अलग बातें हैं। दिवालिया घोषित होने पर उस कंपनी को भविष्य में किसी प्रकार की फंडिंग नहीं मिल पाएगी, उस कंपनी को भविष्य में किसी प्रकार का loan नहीं मिल पाएगा, लेकिन उसके ऊपर जो कर्जे होते हैं उसको बैंक वसूलते हैं, उनके जो भी डायरेक्टर्स होते हैं उनसे पर्सनली जो भी कंपनी में सामान होता है उनको बेचने के बाद जो पैसा बचता है उस पैसे को उनके डायरेक्टर वगैरह से भी वो पैसा वसूलते हैं। हालांकि पैसा पूरा नहीं मिल पाता है कंपनी से बैंक को, लेकिन फिर भी मैक्सिमम तक रिकवरी होती है। तो ये हो गया कंपनी की बात। और आप एक प्राइवेट व्यक्ति हैं, आप कहीं प्राइवेट जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं, आपने पर्सनल Loan लिया है, कोई भी unsecuredloan लिया है, आप पैसा दे नहीं पा रहे हैं, आपके मन में दिवालिया घोषित होने का एक आपके मन में चल रहा है कि हम दिवालिया घोषित हो जाएं और बैंक हमसे रिकवरी न करे। लेकिन यहाँ पर रिकवरी अलग चीज़ हो गई। अगर एक आप आम नागरिक हैं तो यहाँ पर आपके साथ अगर दिवालिया आप सोच रहे हैं खुद को घोषित कर ले तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि कानून में इस बात का कोई भी उल्लेख नहीं है। अब हम आपको बताते हैं कि अगर आप ये सोच रहे हैं कि किसी भी कोर्ट से, मान लीजिए कि आप सिविल कोर्ट से ही आप सोच रहे हैं कि स्टाम्प पेपर पे स्टाम्प पेपर पे पाँच सौ रुपये के, सौ रुपये के, दस रुपये पे आप लिखवा लें कि हम दिवालिया घोषित हो गए हैं, हमारे पास कोई संपत्ति नहीं है, तो बैंक हमसे रिकवरी ना करे, हमारा Loan माफ़ कर दे। लेकिन ऐसा किसी भी कंडीशन में नहीं होता है। लोग आपको गलत सलाह देते हैं, कोई भी यार, रिश्तेदार कोई भी हो, वो आपको गलत सलाह दे रहा है, क्योंकि अगर नोटिस इशू करता है, रिकवरी के नोटिस इशू करता है, तो अगर आप नहीं पेड करते हैं तो यहाँ पर आपकी लाइबिलिटी को आपके मदर या फिर फादर, ये दो लोगों से बैंक वसूल सकता है, तो यहाँ पर आपको नुकसान हो सकता है। तो ऐसा कोई भी कानून नहीं है कि दिवालिया खुद को घोषित होने से आपका Loan माफ़ हो जाएगा। बैंक आपके खिलाफ रिकवरी सर्टिफिकेट यानी कि आरसी इशू कर सकता है, या फिर वो आपके खिलाफ the debt recovery and bankruptcy act 1993 के सेक्शन 25 में केस फाइल कर सकता है। अगर Loan की वैल्यू बड़ी है तो यहाँ पे नुकसान आपका हो सकता है। देखिए क्या है कि बच्चे की लाइबिलिटी पिता माता पे और माता पिता की लाइबिलिटी बच्चे पे आती है, तो यहाँ पर दिवालिया घोषित होने का कोई भी सवाल ही नहीं पैदा होता है। अब हम आते हैं दूसरे प्रश्न पे। जो दूसरा प्रश्न है, क्या बैंक दिवालिया घोषित कर सकता है? बैंक किसी भी व्यक्ति को दिवालिया घोषित नहीं करता है। हमने अभी बताया है कंपनियों को या फिर प्राइवेट फर्म को या किसी भी पार्टनरशिप फर्म को अगर बैंक दिवालिया घोषित करता है तो उनके डायरेक्टर से और पार्टनर से वह वसूल करता है। तो आप लोग के मन में ये जो प्रश्न चल रहा है इसको आप अपने मन से निकाल दीजिए। दिवालिया घोषित कुछ भी नहीं होता है, किसी का भी Loan माफ़ नहीं होता है। अगर ऐसा ही होने लगा तो हर व्यक्ति दस दस बीस बीस लाख रुपए की लोन को पे नहीं करेगा और पाँच सौ रुपये का एक स्टाम्प पेपर पे लिखवा लिया कि हम दिवालिया घोषित हो गए हैं, हमारा लोन माफ़ हो जाएगा, तो ऐसा प्रैक्टिस बिल्कुल भी नहीं है। जो ये कहता है कि आप दिवालिया घोषित हो जाइए, बैंक आपका लोन माफ़ कर देगा, तो ऐसा कानून नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। लोग आपको गुमराह कर रहे हैं, तो सही चीज़ जानिए। जब तक आप सही चीज़ नहीं जानेंगे तब तक फिर आप बैंक से नहीं लड़ सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताइए। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर प्रदान करिए। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आप अपना और अपने पूरे परिवार का ध्यान ज़रूर रखिए। Thank you so much. जय हिंद दोस्तों।